दोस्तों, आज मैं व्रत का बना रही हूँ खाना जो बहुत ही इजी है और बहुत जल्दी बन जाता है। तो इसके लिए मैं बनाई अपने लिए आज एकादशी व्रत था तो मैं साबूदाना का instant kheer बनाई हूँ। तो इसलिए मैं सोची आप लोगों के साथ भी ये वीडियो शेयर कर दूँ। तो इसके लिए मैं साबूदाना दो तीन घंटा पहले भिगो के रखी थी, पानी से अच्छे से दो तीन पानी से धो दिया था। फिर उसके बाद उसको भीगने के लिए थोड़ा पानी डाल के रख दिया था। अब कढ़ाई गरम किया और उसमें डाल के दो चार बार उसको चला दिया और फिर उसके बाद उसमें शक्कर अपना हिसाब से डालें, जितना मीठा आप खाते हो, जितना मीठा पसंद हो उस हिसाब से शक्कर डालें। और फिर उसके बाद जो है सो थोड़ा सा एक चम्मच के बराबर पानी डाल दे और उसको अच्छे से गर्म होने दे, चीनी को पघिलने दे। गैस फ्लेम मीडियम रखें और चीनी पघिल जाए जब अच्छा से। तो देखिए साबूदाना जो है सो पका हुआ हो गया है, आधा हाफ़ पक गया है। अब इसमें जितना दूध डालना है उस हिसाब से दूध डालें, जितना साबूदाना हो उस हिसाब से आप दूध डालें। और चार पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पर इसको अच्छे से पका दे। तो ये बहुत जल्दी बन जाता है, दस मिनट के अंदर ही साबूदाना बन के तैयार हो जाता है। तो इसके लिए मैं साबूदाना खीर बना के और आप लोगों को रेसिपी शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। तब ये तैयार हो गया है। जितना गाढ़ा आपको चाहिए उतना गाढ़ा कर ले, उसके बाद गैस बंद कर दे। और ये साबूदाना खीर ठंडा होने के बाद और ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है तो उतना गाढ़ा जो है सो अच्छा नहीं लगता है। तो अब देखिए, चेक करके देख लीजिए, एकदम से जब पक जाए उसके अंदर जो वाइट जैसा रहता है वो नहीं रहेगा तो फिर ये पक जाता है एकदम अच्छा से। अब ये तैयार हो गया और इसको बर्तन, दूसरे बर्तन में इसको ट्रांसफ़र करके रख सकते हैं। तो अब गर्म या ठंडा जैसा आप लोग को पसंद हो, जिनको कितने को ठंडा पसंद होता है और कितने को गर्म खीर तो जिनको जो पसंद हो उस हिसाब से आप सर्व करें। तो आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप लोग लाइक करना ना भूलें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। Thank you. फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.